नमस्कार दोस्तों वागत आप सभी का एक बाद फिर से हमारे चैनल में दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आईपेल लोगों लेकर बहुती बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है जहां पर ऐसा बताया जा रहा है कि जो फॉरें खिलाडी है वो अवेलिबल ह हो सकते हैं आईपेल 21 के बच्चे हुए मैच को ले करके जी हां दोस्तों तब दोस्तों क्या है पूरी रिपोर्ट क्या ही यह ख़बर हम बात करने वाले अपने वीडियो में तो बने रहे हमारे सबक्ते हैं हमारे वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए सबसे बड़े फै कि क्या है पूरी रिपोर्ट और क्या है ये खबर तो अब दोस्तों एसे कि हम सब जानते कि आई पील 2021 के जो बच्चे हुए मैच है यानि कि 31 मैच हो में देखने को मिलेगा यूए में जिसको लेकर कि दोस्तों ऐसा बता जा रहा है कि यूए अबुदाबी और सार जहां जैस के तौर पर और कुछ फ्रेंचाइस ही ऐसे हैं जोने जो है दुबाई को रखा है प्रेफ्रेंस के तौर पे लेकिन अब देखना दिल्चेस पर आगा कि बीसी चाहिए इन पर क्या निरिने लेती है तो अब दोस्तों गर बात करें तो आई पेल 21 का जो आकास है वह 17 सप्ट के साथ पाकिस्तान के खिलाब तो इसी के साथ फॉरेंड प्लेयर से आवेलेबल नहीं हो पाएंगे ये पूरी तरीके से कंपर्म हो गया था लेकिन दोस्तों कर बात करें ऑस्टलिया मुल्क के जो खिलाडी है वो partially available हो सकते हैं IPL 21 के मुकाबलों को ले करके वहीं BCJN जो है CPL को request किया है कि अपने मुकाबले को जो है कुछ दिन और आगे ले कर जाएं और ऐसे में CPL को जो हफ्ते 10 दिन पहले खतम करवा देता कि जो फरेंट प्लेयर से वो CPL से फ्री हो जाएं और IPL में पाटिसिपेट कर सके अब दोस्तों इसके बाद अगर बात करें तो BCJN जो है मिटिंग में यह भी निर्न लिया है कि इंग्लेंड क्रिकेट बोड और बाकि सारे क्रिकेट बोड को request करने वाली है कि आई-पेल के लिए खिलाड़ी को जो रिलीस किया जाए अगर उनको लगता है कि खिलाड़ी ज यहां पर बताएगा कि A&I के एक ओफीसियल द्वार ये पता चला है कि एक फ्रेंचाइजी के ओफीसियल से इंटर्वियो लिया गया जहां कि उनने बताया है किस तरीके से UA में जो होटल के तयारियां चालू हो रही है जी हाँ दोस्तों सारी फ्रेंचाइजियों को ऐसा ब आई है कि जो फॉरें खिलाडी है वो अवेलिबल हो सकते हैं आईपील के लिए लेकिन दोस्तों इसमें कितनी सचाई है यह देखना दिल्चस्प रहेगा और क्या इस पर पूरा रेपोर्ट और खबर कब निकल के आता है यह भी देखना एक दिल्चस्प रहेगा यूंकि दोस्तों घर बात करें तो बिसी से ने हाला कि इस पर कोई भी एक ऊफिसे रणांस्मेंट नहीं किया है क्या खिलाडी जो है अवेलिबल रहेंगे कि नहीं रहेंगे आई-पील के लिए क्योंकि दोस्तों बात करें तो खीक उसके बाद होने वाला है T20 वर्टकब जिसको ल IPL के लिए अब यह देखना दिल जस्प रहेगा लेकिन इसके बारे में जल्दी ही रिपोर्ट निकल के सामने आने वाले है जैसे ही IPL के दिन हस्दिक होते जाएंगे तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही आसा करता है आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को जल्दी जाकर करके सब्सक्राइब करते हमारे चैनल को और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा तके हम जैसे कोई नया वीडियो लेकर रहे तो उसका अपडेट और नोडिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए तो दोस्तों वीड